वेलकम है आप सबका एक बार फिर से नए व्लॉग में। कैसे हैं आप? उम्मीद करूँ आप सब ठीक होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो जी अगर हमारे घर में कोई भी फंक्शन वगैरह होता है, चाहे कोई फास्ट हो या कोई छोटा मोटा फंक्शन हो, तो जो सामान है घर में वो ऐसा फैला हुआ रहता है कि बाद में पता ही नहीं चलता कि उनको कहाँ से कहाँ शुरू कहाँ से करे, कि कहाँ से उठा के कहाँ रखे। तो ऐसा ही हाल कुछ हमारे घर में है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा ये सामान है। आज कल वाले व्लॉग में देखा था अहोई अष्टमी का जो व्रत था, तो उसमें ये सामान था वो यूज किया था। कुछ कुछ एक चीज ली थी उसके लिए दस चीज वो ऐसे ही फैला के रख दी थी। अब मैं इनको समेटूंगी, तब तक बच्चे हैं वो भी आ जाएंगे स्कूल से। तो पीछे भी मोप भी रखा हुआ, पोछा भी, पोछा वगैरह मैंने सारा लगा लिया। तो अब मैं इनको समेटूंगी। और समेटूं तो मैं शुरुआत कहाँ से करूँ, मेरे को तो यही नहीं पता, समझ में ही नहीं आ रहा कहाँ से शुरू करूँ। चलो तो आज मैं सोच रही हूँ दीपावली की सफाई वैसे तो कर दी, तो आज इनकी भी सफाई कर देती हूँ। आपने देखा होगा हमारे यहाँ कोई भी फेस्टिवल फंक्शन होता है, कोई भी पूजा का काम होता है तो पीली और चुंदड़ी ओढ़े जाते हैं। तो मैं आपको दिखाऊं कितने पीली और चुंदड़ी हैं। एक ये है, एक ये है। आप लोग भी सोच रहे होंगे कि इनके पास एक दो हैं, वही ड्रेस है वो डाल के आ जाती हैं, पता नहीं और हैं या नहीं हैं। तो अलमारी है वो मैंने खोल रखी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको दिखाई दूं। ये है सूट के ऊपर डालने के लिए पीलिया, और एक है इधर, इसको मैंने अभी फोल्ड नहीं किया है, फोल्ड करके रखूंगी। ये देखिए, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच हैं ये। और मेरे हिसाब से कम से कम ये एक आपके हिसाब से कितने रुपए की होगी, कमेंट करके ज़रूर बताना। लेकिन है ये बड़ी कॉस्टली, महंगी है ये थोड़ी सी है। ये वाला, ये वाला सस्ता है, ये अराउंड दो सौ या तीन सौ रुपये का होगा। बाकी हर जगह अलग अलग मिल जाए, कहीं सौ रुपये का भी मिलता होगा, कहीं डेढ़ सौ का भी। पर मैं लेके आई थी मेरी ननद के यहाँ से, उन्होंने दिया था, तो वो लेके आई थी तीन सौ रुपये का। इधर एक दो तीन चार पाँच छः, छः पीली चुंदड़ी हैं। तो देख सकते हो आप, कभी हम ये डाल लेते हैं, कभी ये, कभी ये, कभी ये, कभी ये, तो ऐसे ही काम चल जाता है। बाकी आप बताना कैसे लगते हैं। ये है आहिरवाल के पीली और चुंदड़ी, ये चुंदड़ी है, ये चुंदड़ी है, बाकी ये चारों हैं ये पीलिए हैं।
तो देख लिया आपने हमारे पीली और चुंदड़ी, और आप लोग भी सोचते होंगे बार बार है ये यही ड्रेस है वो डाल के आ जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे पास भी पाँच छः जोड़े हैं जो हम हर फेस्टिवल पर यही डालते हैं। बाकी कोई ज़रूरी नहीं है कि यही डाले और कुछ ऐसा भी नहीं कि कुछ स्पेशल डाले, लेकिन ये तो स्पेशल हो ही जाते हैं हर फेस्टिवल पर। मम्मी बोलते हैं कि इन्हीं को डालो, पीलिया या चुंदड़ी, बेशक आप लोग इसके नीचे लाचा डाल सकते हो, साड़ी डाल सकते हो, लेकिन ऊपर से एक बार तो ओढ़ के इनकी पूजा की जाती है। तो बस एक बार सर के ऊपर से ऐसे ओढ़ के अगर साड़ी डालते हैं तो सर से ओढ़ के पूजा हो जाती है। बाकी आप लोग बताना कैसे लगे आपको ये पीली चुंदड़ी, कमेंट करके ज़रूर बताना।
हम आ चुके हैं स्कूल से, अभी जस्ट अभी आए हैं और इधर सपना लग रही है सामान को समेटने। जी हाँ, ने आते ही बच्चों ने बैग भी यहीं पे डाल दिए हैं।
सामान है, कुछ सामान तो मैंने पैक कर दिया है, बाकी आ गए हैं बच्चे। अब थोड़ी देर में पैक करूंगी, पहले इनको दे देती हूँ खाना, उसके बाद पैक करूंगी। चलो तो फिर
खाते हैं हम खाना क्योंकि भूख लग रही है। सुबह थोड़े से चावल खा के गए थे और भूख लग रही है। टिफिन बिना लेके गए स्कूल आज, और आज जल्दी थोड़ी छुट्टी होगी जल्दी।
चावल आज फास्ट।
आपको आपको पेड़ दिखाई दे रहे हैं, वो हमारा मुर्गा फार्म है, मतलब जहाँ पे मुर्गे रहते हैं, पर अब वहाँ पे मुर्गे नहीं हैं, पहले यहाँ पे रहा करते थे। और दोस्तों देखिए यहाँ पे हमारी मम्मी जी, मम्मी जी क्या कर रही हो?
अरे ईंधन डाल रही हूँ।
अच्छा
हम्म,
देखिए कितने सारे हैं, देखिए।
लेकर चलेंगे।
और यहाँ पे हम जब भी लेने आते हैं हर यहीं से लेके आते हैं। और देखिए हमारा घर, अगर जिसको हमारा घर नहीं देखा हो वो देख लीजिएगा जूम करके। हमने किए लाल गेट और ऊपर छत देखिए, और ऊपर छत से हम वो पटाखे जलाते हैं, मतलब दिवाली का जो होता है ना वो त्योहार, वो हम ऊपर जलाते हैं। देखिए।
ये सारा सामान पहुंचा है मेरी मम्मी ने मेरे मायके से। और आपको तो पता ही है मेरी भाभी का फर्स्ट करवा चौथ व्रत था, तो हमारे यहाँ पर फर्स्ट करवा चौथ पर भाभी के गांव से ननद के लिए आता है कुछ सामान, तो उनमें से ये गड़ी भी थी, मेरी मम्मी ने पहुंचाई है। ये गेहूँ चावल की भर के दी थी, बाकी जो नीचे है बिस्किट, बिस्किट भी दिए थे, कुछ बच्चों ने खा लिए और कुछ नहीं खाए हैं। और इसमें कुछ पैसे भी थे, करवा भी था। तो बस यही था आज के व्लॉग में। कैसा लगा व्लॉग कमेंट करके ज़रूर बताना।